सनातन धर्म के लोग चैत्र नवरात्रि का पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। साल में नवरात्र का पर्व चार बार होता है। इसमें विशेष रूप से शारदीय और चैत्र नवरात्रि प्रचलन में है। दो बार गुप्त नवरात्र पड़ता है, जिसका प्रचलन ज्यादातर साधु संतों में देखा जाता है। चैत्र और शारदीय नवरात्र का प्रचलन सनातन धर्म में विधि विधान पूर्वक मनाया जाता है। इस वर्ष चैत्र रामनवमी का पर्व 22 मार्च से 30 मार्च तक रहेगा। इस दौरान मां दुर्गा के अलग अलग रूपों की पूजा आराधना की जाती है। माता रानी के नव दिन की नवरात्रि में कुछ ऐसे भी काम हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि के त्योहार में व्रत रखने और नौ दिनों तक माता दुर्गा की उपासना करने के दौरान बहुत सी बातों को ध्यान में रखना जरूरी होता है। मुजफ्फरनगर समेत यूपी और देश के कई हिस्सों में कई तरह की बातें प्रचलित हैं। इन धारणाओं के आधार पर आइए जानते हैं नवरात्रि में कौन से काम हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं करनी चाहिए। लेदर की चीज़ का उपयोग नहीं करना चाहिए। नवरात्रि में किसी भी प्रकार के चमड़े की चीज़ जैसे बेल्ट, पर्स, जूते आदि पहनने से बचना चाहिए। इन दिनों में चमड़ा पहनना अशुभ माना जाता है। नवरात्रि में शराब व मांस का सेवन नहीं करना चाहिए। नवरात्रि के नौ दिनों में शराब व मांस का सेवन करना पूरी तरह से वर्जित माना जाता है। कहते हैं कि इन दिनों में जिस घर में शराब व मांस का सेवन किया जाता है, उस घर में माँ दुर्गा प्रवेश नहीं करती। ऐसा करने वाले व्यक्तियों से माँ रूठ जाती हैं। साफ सफाई पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। नवरात्रि से पहले दिन घर की साफ सफाई कर लें, मंदिर को भी अच्छी तरह से साफ सफाई कर लें, मंदिर को सुसज्जित ढंग से सजाएं, घर में किसी भी प्रकार की गंदगी को ना होने दें। अशुभ या अपशब्द व झूठ बोलने से बचना चाहिए। माता रानी के सभी भक्तों को नवरात्रि के दौरान अशुभ या अपशब्द बोलने के साथ साथ किसी भी प्रकार का झूठ किसी से नहीं बोलना चाहिए। इन गलतियों से बचकर माँ दुर्गा की पूजा उपासना जिस घर में होती है उस घर में माँ दुर्गा प्रवेश करती हैं। साथ ही माँ दुर्गा की कृपा उस परिवार पर हमेशा बनी रहती है। नवदुर्गा के दौरान ना काटें नाखून। नवरात्रि में नाखूनों को भी नहीं काटना चाहिए। इन नौ दिनों के दौरान नाखून काटने की मनाही होती है। कहते हैं कि नवरात्रों के शुभ दिनों में नाखून काटने से माँ दुर्गा नाराज होती हैं। नवरात्रों में रखें सात्विकता। नवरात्रों के दिन में सभी भक्तों को सात्विकता का पूरी तरह से पालन करना चाहिए। इन नवरात्रों में लहसुन प्याज का भूल कर भी सेवन नहीं करना चाहिए। नवरात्रों के दौरान ना कटवाएं बाल। नवरात्रि के दिनों में बालों की कटिंग व शेविंग करने से बचना चाहिए। जो लोग नवरात्रि में कटिंग या शेविंग कराते हैं उन्हें भविष्य में सफलता की प्राप्ति नहीं होती।